Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे Algebra के प्रश्न। Algebra के उन प्रश्नों की बात करेंगे जो आपको लगते तो बहुत कठिन है लेकिन होते बहुत आसान हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या तरीका है इनको रहने का समझते हैं। पहला प्रश्न है ए प्लस बी का whole square plus B plus three का whole square plus C minus two का होल स्क्वायर बराबर जीरो हो तो A plus B plus C बराबर क्या। देखिए ये वाला टर्म, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, तीनों का टर्म पूरा जीरो के बराबर कर दिया है। ये पूरा आपका जीरो के बराबर कर दिया है। तो ये पूरा जीरो के बराबर कब होगा? जब ये भी जीरो के बराबर हो, ये भी जीरो के बराबर हो, ये भी जीरो रखा जाए तभी तो पूरा जीरो के बराबर होगा। तो ये देखिए ये जीरो के बराबर कब होगा, मैं यहाँ पर आपको बता दूं। ये टर्म भी आपको जीरो बनाना है, ये भी जीरो बनाना है और ये भी जीरो बनाना है। देखिए कैसे होगा। अगर मैं यहाँ पर एक ही जगह पे क्या कर दूं, माइनस का दो कर दूं, एक ही जगह पे माइनस का दो कर दूं और प्लस का दो तो आपका है ही है, तो माइनस के दो से प्लस का दो कट जाएगा, माइनस के दो से प्लस का दो कट जाएगा, जीरो बचेगा। अब यहां पर भी मैं ऐसा करूं, b की जगह माइनस का थ्री कर दूं और प्लस का थ्री दे रखा है, तो माइनस के थ्री से प्लस का थ्री कर दिया, जीरो टर्म बन जाएगा। उसी तरीके से c की जगह अगर मैं प्लस का दो ले लूं और माइनस का दो तो दे ही रखा है, तो प्लस के दो से माइनस का दो कट जाएगा, तो ये पूरा टर्म अब जीरो के बराबर हो गया कि नहीं हो गया। अब ए की वैल्यू इसमें कितनी थी, माइनस का दो, बी की वैल्यू माइनस का तीन और सी की वैल्यू दो थी। आपसे a plus B plus C पूछ रहा है, a plus B plus C. A की वैल्यू कितनी है आपको मालूम है, ए की वैल्यू आपने कितनी मानी है, माइनस का दो, ठीक है। बी की वैल्यू कितनी है, माइनस का तीन, तो प्लस माइनस माइनस का तीन। अब सी की वैल्यू कितनी है दोस्तों, सी की वैल्यू प्लस का दो, ठीक है। अब क्या आ जाएगा आपके प्रश्न का आंसर, माइनस का दो प्लस का दो कट जाएगा, माइनस का तीन आपके प्रश्न का यहां पर सही आंसर हो जाएगा, माइनस का तीन। क्लियर है? तो इस तरीके के प्रश्न को बड़ी ही आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई भी परेशानी इन प्रश्नों में आपको कभी नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए प्लस फाइव का whole square plus B minus five का whole square plus C minus eight का होल स्क्वायर बराबर जीरो के है। बिल्कुल वैसा ही प्रश्न है, ये टर्म भी जीरो बनाइए आप, ये टर्म भी जीरो बनाइए, ये टर्म भी जीरो बनाएंगे तभी तो पूरा जीरो के बराबर मान आएगा। क्लियर? अब देखिए ए की जगह मैं क्या रखूं, अगर मैं ए की जगह माइनस फाइव रखूंगा और प्लस का फाइव तो आपको दे रखा है, तो माइनस फाइव से प्लस का फाइव कट जाएगा, ये टर्म जीरो हो गया। ठीक है, अब बी की जगह मैं क्या रखूं, बी की जगह अगर मैं फाइव रखूं और माइनस का फाइव तो दे ही रखा है, तो प्लस माइनस का कट जाएगा, ये टर्म भी जीरो हो गया। सी की जगह अगर मैं एट ले लूँ और माइनस का एट दे रखा है, तो एट से एट कट जाएगा, ये टर्म भी जीरो हो गया, ये पूरा टर्म अब जीरो के बराबर हो गया। तो इसमें ए की वैल्यू माइनस पाँच है, बी की वैल्यू पाँच है, सी की वैल्यू आठ है। ठीक है, इसका मान पूछा है तो ए की जगह ए का मान, ए का मान कितना दोस्तों, ए का मान है माइनस का पाँच, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, माइनस का पाँच ले लेंगे।
बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू है पाँच, तो बी की वैल्यू पाँच ले लेंगे। सी की वैल्यू आठ, तो सी की वैल्यू आठ ले लेंगे। अब माइनस पाँच से प्लस का पाँच कट जाएगा, आठ बचा, बट्टे में दोस्तों क्या है, दो है, ठीक है, बट्टे में दो है। तो माइनस पाँच से प्लस का पाँच कट गया और दो से आठ कटेगा चार बार में, ये चार आपके प्रश्न का सही आंसर आ गया। क्लियर हुई बात? सभी को प्रश्न अच्छे से आ गया होगा, किसी को कोई समस्या नहीं होगी, बहुत ही ईजी तरीके से बताया जा रहा है जिससे कि कोई गलती ना हो, ठीक है। अब देखेंगे अगला प्रश्न है थ्री ए प्लस वन का whole square plus three B minus one का whole square plus five C plus two का होल स्क्वायर बराबर जीरो। ये पूरा टर्म जीरो के बराबर रखेंगे आप तभी तो जीरो आएगा, भाई तभी तो जीरो के बराबर होगा। रख दीजिए जीरो के बराबर, देखिए इसे भी आप जीरो के बराबर रखेंगे, इसे भी जीरो के बराबर, इसे के भी जीरो के बराबर रख दीजिए। थ्री ए प्लस वन को आप क्या करेंगे, जीरो के बराबर रखेंगे, रख दिया जीरो के बराबर। अब देखिए यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर देखिए सॉल्व कीजिए, थ्री ए, अब देखिए ये प्लस का वन बराबर के इधर जाएगा तो माइनस का वन हो जाएगा, इतना क्लियर है। ए बराबर माइनस का वन, जो मल्टीप्लाई वाली वैल्यू होती है वो इधर आके बटे में आ जाती है, तो बटे में तीन। इसको सॉल्व किया, अब इसको भी सॉल्व करेंगे। थ्री बी माइनस वन को क्या करेंगे, इसे भी जीरो के बराबर रखेंगे, तो थ्री बी माइनस का वन बराबर के इधर आके प्लस का वन, बी बराबर एक के बटे में तीन, ये मल्टीप्लाई वाला तीन इधर आके बटे में आ जाएगा। इसे भी जीरो के बराबर रखो, फाइव सी प्लस टू को जीरो के बराबर रखिए, फाइव सी बराबर माइनस प्लस का दो इधर आके माइनस का दो, सी बराबर माइनस का दो बटे में पाँच, यही तो हो गया। अब ए की वैल्यू भी पता है, बी की भी पता है और सी की वैल्यू भी आपको पता है। क्लियर, सभी वैल्यूज आपको पता है, रख दीजिए इसमें। सबसे पहले ए का मान रखिए, ए का मान है माइनस का एक बट्टा तीन, तो रख देंगे हम माइनस का एक बट्टा तीन है, एक बट्टा तीन, माइनस का एक बट्टा तीन, ठीक है। अब देखिए फिर बी का मान रखेंगे, बी का एक बट्टा तीन, तो बी का मान हमारे पास कितना है, बी का मान है आपके पास एक बट्टा तीन, ठीक है, बी का मान हो गया आपके पास एक बट्टा तीन। अब देखिए सी का मान कितना है, सी का मान है माइनस का दो बट्टा पाँच, माइनस का ये प्लस है ये माइनस है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस का दो बट्टा पाँच। अब देखिए माइनस के एक बट्टे तीन से प्लस का एक बट्टे तीन कट जाएगा, ठीक है, माइनस का एक बट्टा तीन और ये प्लस का एक बट्टा तीन कट जाएगा, बचा क्या, माइनस का दो बट्टे का पाँच बचा। यही आपका आंसर है। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है, किसी को भी इस प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे हम अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है A square plus B square plus C square बराबर two, A minus B minus C minus three हो तो A plus B plus C बराबर क्या। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं इस प्रश्न की बात करूं तो ये आपके लिए बहुत ही हलवा प्रश्न है। हलवा का मतलब है कि सिर्फ दो सेकंड चाहिए इस प्रश्न को करने के लिए, दो सेकंड और आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए कैसे। कभी भी इतना बड़ा प्रश्न दे दिया, घबराइए मत। बड़ा प्रश्न कितना भी हो घबराना आपको बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, बिल्कुल भी नहीं घबराना। A plus B plus C का मान पूछ रहा है, यहां पर जो आपको दी गया है ए बी सी, इनका मान आपको निकालना है, ए बी सी का ही निकालना है और ए बी सी का मान आपको यहां पर भी नहीं दिया गया कितना है। हमेशा याद रखिए, कभी भी ऐसा प्रश्न हो कभी भी, तो ये ए है, कितना ए है, ये एक ए ही तो है, ये कितना बी है, ये एक बी ही तो है, ये कितना सी है, ये एक सी ही तो है, एक ए एक बी एक सी। ठीक है, तो ए का मान कितना हो गया, एक हो गया। ए का मान मैं यहां कितना लिख लूंगा, एक। बी का मान कितना है, एक, माइनस का एक, तो बी का मान माइनस का एक। सी का मान माइनस का एक, सी का मान माइनस का एक, तो प्लस का एक माइनस का एक कट गया, बचा कितना आपके पास, माइनस एक, ये आपका आंसर आ गया। माइनस का एक बचा भाई, यही आपका आंसर है। क्लियर है? बताइए, मैंने बोला था दो सेकंड लगेंगे बस। अब इसी तरीके का एक और प्रश्न देख लेते हैं जिससे कि कंफ्यूजन खत्म हो जाए और इस तरीके के प्रश्नों को आप बहुत ही जल्दी स्पीड से बना पाएं। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वैसा ही प्रश्न है जो हमने अभी अभी किया है। तो मैंने क्या बताया, ऐसा प्रश्न हो घबराइए मत, यहां पर जो है उसे देखिए ध्यान से। ये क्या है, एक ए है, ये एक बी है और ये एक सी है, और ए बी सी का ही मान पूछ रहा है। ए रख दीजिए, ए आपका कितना है, एक है, बी कितना है, बी भी आपका दोस्तों एक है, यहां भी प्लस यहां भी प्लस, तो बी भी आपका प्लस का एक हो जाएगा। जो सी है वो माइनस का एक है, तो सी प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस का एक। तो माइनस के एक से प्लस का एक कट गया, बचा क्या आपके पास प्लस का एक, ये आपका आंसर हो गया। बताइए है कि नहीं जादुई ट्रिक? बिल्कुल जादुई है, जादुई ट्रिक है, आंसर फटाफट आएगा। फॉर्मूला लगाएंगे, जादुई ट्रिक सीखेंगे, क्या सीखेंगे ये आप डिसाइड कर लीजिए। फॉर्मूला लगाएंगे, आप खुद जानते हैं कितने समय में आंसर आएगा, और इस तरीके के प्रश्नों को आप कितने समय में कर सकते हैं भाई, दो सेकंड में, दो सेकंड में कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर प्रश्न सभी की समझ में आ गया, किसी कोई समस्या नहीं। वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि सभी एग्जाम, सभी जो वीडियो हम, जो भी हमारी वीडियोस हैं वो हम आपके पास शेयर करते हैं तो नोटिफिकेशन आपको मिलता है। देखिए हम आपसे बार बार कहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यही होता है कि हम जो भी वीडियोस बना के अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, और आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो आपको पता लग जाएगा कि SSC coaching center की कोई नई वीडियो आई है, उसे आप फिर देखिए। ठीक है दोस्तों, बस इतना मतलब होता है और कुछ नहीं। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।